Hello and welcome guys, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज का हमारा टॉपिक है Origin of Amphibia। ये जूलॉजी 3rd semester के पेपर फर्स्ट का सेकंड टॉपिक है। फर्स्ट टॉपिक क्या था? Origin of chordata था, जिसका वीडियो हमारे चैनल में पहले से ही मौजूद है, आप जाके देख सकते हो। और इसमें क्या है कि Origin of chordata के बाद आपको Origin of Amphibia पढ़ना है, फिर ओरिजिन ऑफ रेप्टेलिया पढ़ना है, बर्ड्स पढ़ना है एंड मैमल्स को पढ़ना है। देखिए chordata में बहुत सारे अलग-अलग फाइलम हैं, लेकिन बेसिकली उनमें से खाली आपको Amphibia, reptiles, birds and mammals के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। आपका सिलेबस यही है। तो हमारा आज का टॉपिक है Origin of Amphibia। तो इसमें हम लोग पहले देखेंगे इंट्रोडक्शन, फिर definition, origin of amphibians, species ancestry, Crossopterygian ancestry, possible polyphyletic origins, cases transitions from water to land, economic importance of Amphibia and reference. तो जो Amphibia है वो बेसिकली होते क्या है, देखिए इंट्रोडक्शन में लिखेंगे Amphibia या उभयचर शब्द ग्रीक के दो वर्ड्स एम्फी एंड बियोस से मिलकर बना है। एम्फी का मतलब क्या होता है? डुअल्स या दोहरा, तथा बियोस का मतलब होता है लाइफ या अर्थ, जीवन होता है। अर्थात स्ट्रक्चर के आधार पर ऐसे एनिमल जो डुअल लाइफ व्यतीत करते हैं उभयचर वर्ग में आते हैं, और ऐसे एनिमल्स क्या कहलाते हैं? एम्फीबियंस या उभयचर प्राणी कहलाते हैं। डेफिनेशन दे सकते हैं, वे एनिमल जो एक्वाटिक एंड टेरेस्ट्रियल होते हैं तथा वाटर एंड लैंड में इजीली सर्वाइव कर सकते हैं एम्फीबियंस कहलाते हैं। इन्हें फिश एंड रेप्टाइल्स दोनों के कैरेक्टर होते हैं, ठीक है। इनमें क्या होता है? दोनों के कैरेक्टर होते हैं, फिश एंड रेप्टाइल्स के। क्या होते हैं एनिमल्स जो हैं वो जल में भी कुछ समय अपने जीवन का कुछ इम्पोर्टेंट सेशन जो होता है, जैसे आप उसमें बोल सकते हैं रिप्रोडक्शन का सेशन, एग फॉर्मेशन का सेशन, ऐसे जो इम्पोर्टेंट सेशन है उनमें से कुछ सेशन वे जल में व्यतीत करते हैं तो कुछ सेशन वे स्थल पर व्यतीत करते हैं। तो ऐसे एनिमल्स क्या हो जाते हैं? एम्फीबियंस हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे Origin of Amphibia की। तो Origin of Amphibia में सबसे पहले क्या कहा गया है कि Amphibia का ओरिजिन लगभग 395 मिलियन वर्ष पूर्व डिवोनियन पीरियड में हुआ था। वे भूमि पर चलने वाले फर्स्ट वर्टिब्रेट थे। भूमि पर चलने वाले क्या थे? फर्स्ट वर्टिब्रेट थे। Amphibia कार्बोनिफेरस पीरियड, जिसे कि एज ऑफ Amphibia कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं? Amphibia का युग कहते हैं, एज ऑफ Amphibia कहते हैं, से पर्मियन पीरियड पर पहुंचे, जहां इनका बहुत विकास हुआ। फिर ये ट्रिएसिक पीरियड में लुप्त हो गए, ट्राइएसिक पीरियड में लुप्त हो गए, ठीक है। तो जो फॉसिल्स होता है, जो Amphibia का सर्वप्रथम फॉसिल्स होता है, उसको लेब्रिंथोडोंटिया कहते हैं। क्या कहते हैं? लेब्रिंथोडोंटिया।
जब ओरिजिन की बात करते हैं तो मत्स्य से पूर्वजता देखते हैं, मतलब पिसियन एसेंट्रिस देखते हैं। तो इस आधार पर एम्फीबियंस का ओरिजिन मछलियों से हुआ है, क्योंकि एम्फीबियंस की पीसीस से सिमिलरिटी बॉडी स्ट्रक्चर से मेल खाती है। पीसीस मतलब मत्स्य ग्रुप, मतलब मछलियों का समूह जो होता है, जिस ग्रुप के अकॉर्डिंग मछली जैसे एनिमल्स आते हैं। अब सिमिलरिटी क्या होते हैं, जो मछली होते हैं और उनसे क्या Amphibia की सिमिलरिटी है, तो सिमिलरिटी यहाँ पे है कूल ब्लडेड, दोनों क्या होते हैं कूल्ड ब्लडेड होते हैं, और रेस्पिरेशन दोनों गिल्स क्लिफ्ट्स करते हैं। लंग्स की बात करें तो यहाँ एयर सेक्स और गाल ब्लडर एक्सेट्रा होते हैं, जो दोनों में ही सेम लगभग होते ही हैं। और इनमें क्या होता है, कैनाल सिस्टम जो पाया जाता है, ठीक, और दोनों में अंडे देते हैं, दोनों क्या होते हैं जल में अंडे देते हैं। फिर हम बात करते हैं डिवोनियन फिशेस, जो डिवोनियन पीरियड के फिशेस थी, जो डिवोनी काल के फिशेस थी, उनमें क्या समानताएं थी, ठीक है। डिवोनी काल में फिशेस तीन प्रमुख समूहों लेब्रिंथोडिया के समकालिक थे। किसके समकालिक थे? जो फॉसिल्स हैं, किसके फॉसिल्स? उभयचर के फॉसिल्स उसके समान थे। ये तीन ग्रुप में थे, एक्टिनोपिटेराइजी, डिप्नोई और क्रॉसोपेटेराइजी थे, ठीक। तीन ग्रुप्स में कौन कौन से? एक्टिनोपेटेराइजी, डिप्नो और क्रॉसोपेटेराइजी। एक्टिनोप्टेराइजी विकास क्रम से बहुत दूर, ठीक है। और डिप्नो, डिप्नोई जो है, डिप्नो में Amphibia के एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजिकल समानताएं हैं, परंतु पुराना मत को नहीं माना जाता है, ठीक। इसके अनुसार क्या कहा जाता है, ये डिप्नोई में एम्फीबियंस के एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल समानता है, परंतु फिर भी इनमें पुराना मत को नहीं माना जाता है, क्योंकि, क्योंकि इनका विकास जो है ना वो कार्बन कन्वर्जेंट टाइप से हुआ है, ठीक है। फिर, फिर आता है क्रॉसोपेटेरेजियन, वे संघ जिसमें जो उभयचर का जो विकास हुआ था उनके अनुसार, इस समूह के अनुसार आरंभिक उभयचर Amphibia का उत्पत्ति प्रिमिटिव्स क्रॉसोपेटेरिजियन पीसीस से हुआ माना जाता है, ठीक है। जहाँ पे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक है क्रॉसोपेटेरिजियन और दूसरा है लेब्रिंथोडोंट, ठीक है। तो दोनों में समानता हम देखें तो बेसिकली मैं जूम कर रहा हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे जो है ये क्या है, स्कैपुला है, ठीक है। ये लेब्रिथोडियन मतलब कि फॉसिल्स के स्कैपुला का पे जूम किया है मैं, मैंने, तो यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे क्या है, ये यहाँ इसका स्कैपुला, तो दोनों में क्या है लगभग सेम ही है, लेकिन आकार में अलग-अलग है, ठीक है। ऐसे ही दोनों में सभी अंग मौजूद हैं, ठीक है, स्कैपुला, ह्यूमरस, अल्ना, ठीक है, रेडियस। इससे यह समझ में आता है कि इन दोनों का विकास एक ही जीव जाति से हुआ है, उत्पत्ति, ठीक है। तो इसीलिए बोल जाते हैं कि जो उभयचर हैं वो क्रॉसोपेटेरियन से उत्पत्ति हुई है, ठीक है। अब क्रॉसोपेटेरियन एसेंट्री मतलब क्रॉसोपेटेरियन पूर्वजता। एम्फीबियंस की उत्पत्ति के पीछे डेवोनियन पीरियड के ऑस्टियोलेपिस और इथस्तोनोपेटेरॉन के जीनस के द्वारा बनाए गए रिपिडिस्टियन क्रॉसोपेटेरियन के द्वारा हुआ है। ये आरंभिक उभयचरों से मॉर्फोलॉजिकली सिमिलरिटी प्रदर्शित करते हैं, जो उनके फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप का एविडेंस है। मतलब ये आरंभिक उभयचरों से मॉर्फोलॉजिकली सिमिलरिटी प्रदर्शित करते हैं, ये उन उभयचरों से मॉर्फोलॉजिकल सिमिलरिटी प्रदर्शित करते हैं जो क्रॉसोपेटेरियन से समानता रखते हैं, ठीक। और ये क्या है, उनके फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप का प्रमाण भी है। फिर हम बात करते हैं इनमें क्या क्या सिमिलैरिटी थी। तो जो क्रॉसोपेटेरियन है और उनमें लेब्रिथोडोंट है, उनमें क्या क्या सिमिलैरिटी थी, उनमें दो प्रकार की सिमिलैरिटी थी, जिनमें से यहाँ पे कुछ है, ठीक है। पेंटाडैक्टाइल लिम्ब, इनके जो लिम्ब थे, जो बोल सकते हैं चतुष्पाद जो थे, पंचपाद जो थे, वे आगे कन्वर्ट होकर फिन लोब में बदल गए, ठीक है। और करोटी और जाव दोनों समान प्रकार के होते हैं, दोनों में देखें तो समान प्रकार के होते हैं। तीसरा, जो टीथ होते हैं उनमें सेम एनिमल्स होता है, animal animal enamel sorry enamel होता है, जो टीथ होते हैं उनमें दोनों में ही इनेमल होता है। और ग्रीनलैंड में प्रेजेंट लेब्रिथोडोंट फॉसिल्स इस्चोथोस्टिया के उभयचर कैरेक्टर मौजूद है, जो कि प्रमाण है कि इनका विकास एक दूसरे से हुआ है, ठीक है। अब हम बात करेंगे अगला पॉसिबल पॉलीफाइलेटिक origin. Amphibia के तीन ऑर्डर एपोडा, यूरोडेला, एन्यूरा इतने भिन्न हैं कि वे उनकी एक फाइलोटिक पॉलीफाइलेटिक ओरिजिन को प्रमाणित करते हैं। एरिक जार्विक एक वैज्ञानिक हैं जो डाइफाइलेटिक उत्पत्ति को मानते हैं, ठीक है। पॉलीफाइलेटिक उत्पत्ति मतलब पॉली मतलब बहुत, फाइलेटिक उत्पत्ति, ठीक है, और डाई यानी कि द्विफाइलेटिक उत्पत्ति को मानते हैं। वह यूरोडेला एंड एपोडा की उत्पत्ति को लेपोस्पॉन्डिलस नामक कार्बोनिफेरस तथा पर्मियन पीरियड के एक ऑर्डर के जीव के साथ मानते हैं। मतलब इनका इनका मानना यह है कि इनकी उत्पत्ति जो हुई है वो Amphibia के तीन ऑर्डर एपोडा, यूरोडेला और यूरोना के से उत्पत्ति हुई है, ठीक है। Case for transition from water to land, ठीक है। अब देखिए दूसरा उत्पत्ति का क्या कारण था। उत्पत्ति का एक कारण ये था कि जो जीव थे वे वाटर टू लैंड मतलब जल से भूमि पर जाते थे, जिसके कारण जो उभयचर प्राणी है या एम्फीबियंस है उनका उत्पत्ति हुआ है। कैसे? एक मत के अनुसार डिवोनियन पीरियड सीजनल सुखों का था, मतलब ऋतुनिष्ठ सुखों का था। कुछ रेपिडिस्टिशियन क्रॉसोपेटेरिजियन के पास भूमि में चलकर चलने के लिए उपयुक्त लोब फिन थे, ठीक है। भूमि में चलने के लिए वो उपयुक्त लोब फिन थे, जिससे वे समय समय पर पलायनों के कारण इनके लोब फिन फोर लिम्स यानी कि चतुष्पाद में चेंज हो गए, ठीक है। देखिए इनके पास क्या था, एक योग्यता था, किसके, कौन से पीरियड के एनिमल्स के पास, डेवोनियन पीरियड के एनिमल्स के पास एक कैरेक्टर था, मतलब उनके पास क्या होते थे, कुछ लोब फिन होते थे जिसकी सहायता से वे जमीन पर चल पाते थे। तो क्या करते थे वे लोग, अपने अलग-अलग वाटर मतलब अलग-अलग जगहों के जल के लिए वो चल के चले जाते थे वहाँ से। तो ये रोजाना करने लगे, मतलब हमेशा यही करने लगे। तो धीरे-धीरे उनके जो लोब फिन है वो डेवलप्ड होकर परिवर्तित होकर किस में बन गए, पैर में बदल गए, मतलब वो फुट बन बदल बदलना चालू हो गए। इस प्रकार चार पैर बन गए, जिससे वो क्या बन गए, मेढक बन गए। लगभग ऐसे ही मतलब मेढक टाइप के एनिमल्स बन गए, क्योंकि मेढक क्या होता है, Amphibia है, ठीक है। और दूसरा मत एक क्या था कि यह मत डिवोनी काल के जलीय एवं स्थलीय आवासों की तुलना करता है। इस मत के अनुसार जल की तुलना में स्थल पर वायु, ओटू, फूड, आवरण, प्रोटेक्शन और रिप्रोडक्टिव प्लेस की अधिकता थी, ठीक है। दूसरा क्या था कि जो एनिमल्स थे वे भूमि पर जाते थे, किस लिए जाते थे, वहाँ पे ऑक्सीजन अच्छी मात्रा में मिलता था, उनका प्रोटेक्शन हो हो पाता था, रिप्रोडक्शन के लिए प्लेसेस ऐसी थी और भोजन ज़्यादा मात्रा में मिलते थे, जिससे उनको जाना अच्छा लगता था भूमि पर। हालांकि वो जलीय जीव थे फिर भी भूमि पर जाते थे। तो भूमि पर जाने के कारण धीरे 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 उनमें क्या हो गया, भूमि के प्रति रहने की मतलब डेवलप्ड क्षमता आ गई और धीरे धीरे उनके पाँव भी विकसित होने लगे। अब एडाप्टेशन टू एम्फीबियन लाइफ्स, अब कैसे एम्फीबियन लाइफ्स में उन्होंने एडाप्ट कर लिया, मतलब परिवर्तित हो गए, एडाप्ट कर लिया, प्रवास में हो गए, ठीक है। Amphibia में वाटर से लैंड में आने पर निम्न चेंजेस हुए। पहला, लोकोमोशन में तैरने के लिए धारा रेखीय शरीर, युग्मित पंख के स्थान पर पाद विकसित हो गया। तैरने के लिए जो था वो धारा रेखीय शरीर का विकसित हो गया, ठीक है। युग्मित पंख के स्थान पर पाद लिम्ब विकसित हो गए, ठीक है। स्केलेटन वर्टिब्रल कॉलम कठोर हो जाता है, ठीक है, जो हो गया, ठीक। मसल्स क्या था, बॉडी को भूमि के ऊपर उठाने के लिए अधिक स्ट्रॉन्ग मसल्स डेवलप्ड हो गए। रेस्पिरेशन, वायवीय रेस्पिरेशन के लिए गिल्स का लंग्स में चेंज हो गया। स्किन रेस्पिरेशन पल्मोनरी रेस्पिरेशन की पूर्ति करता है। सर्कु सर्कुलेटरी सिस्टम, परिसंचरण तंत्र, लंग्स एंड स्किन द्वारा रेस्पिरेशन के लिए आवश्यक चेंजेस होते हैं। एग एंड डेवलपमेंट, एग्स छोटे और वाटर में दिए जाते हैं, ठीक। डेवलपमेंट होने के कारण एग्स जो ना छोटे होते गए और उन्होंने उनका मतलब जो एग्स देने का जो जगह ज़मीन पे देते थे वो पानी में देना चालू हो गया या फिर पानी में देते ही रहे। डेवलपमेंट की अवस्था में पीसेस के स्थान बदल गए, तो जो डेवलपमेंट है वो भी मछलियों के समान ही रहा, ठीक है, उभयचरों का। सेंसरी सिस्टम, संवेदी तंत्र, एयर से साउंड वेव्स को इंटरनल एयर्स को संचालित करने के लिए एक बोन जिसको क्लोम्यूला कोलुमेला और इसके साथ मेडन एयर संयोजन रखता है, रहता है, ठीक है। मतलब जो साउंड वेव्स आता है वो कान के ऊपरी पर्दे में आता है, ठीक है, फिर उसको अंदर क्या भेजा जाता है, संचालित किया जाता है एक बोन के द्वारा जिसको क्लोमिला कहते हैं, वही प्रकार से वो होना चालू हो गया। अब बात करते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ Amphibia. तो Amphibia का जो बेसिकली इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या क्या है एनिमल्स है, सबसे पहला है वो साइंटिफिक स्टडी, जो प्रैक्टिकल लैब में जैसे फ्रॉक्स का हो गया, तो ये जो है बेसिकली साइंटिफिक स्टडी के नाम पर Amphibia का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। जैसे फ्रॉक्स का करते हैं, भेंक का करते हैं। फॉर एग्जांपल इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं नेक्ट्यूरस, जिसका उपयोग यूएसए, भारत में भी रिसर्च सेंटर में किया जाता है, ठीक। दूसरा क्या है, एस फूड, भोजन के रूप में। फॉर एग्जांपल के लिए फ्रॉक्स का उपयोग भोजन के रूप में यूएसए में, चाइना में, जापान में आदि में आज भी किया जा रहा है, ठीक है। प्रीडेटर्स, परभक्षण, परभक्षण मतलब परभक्षी जो कीट होते हैं उनसे रक्षा। तो जो बुफो मैरिनस, ये एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, एक एनिमल्स है बुफो मैरिनस, जिसको शुगर कैन यानी कि गन्ना के खेत में छोड़ दिया जाता है ताकि वो शुगर कैन को पहुंचाने, हानि पहुंचाने वाले जो कीट होते हैं उनको खा जाते हैं और शुगर कैन की रक्षा होती है, ठीक है। प्रोटेक्शन के लिए, परभक्षण के लिए छोड़ा जाता है। क्या? ब्यूफो मैरिनस। अब बात करते हैं छठवां डी पॉइंट है मेडिसिनल वैल्यू। मेडिसिनल वैल्यू में क्या है, भेक चीन में मेडिसिन में यूज किया जाता है। भेक की स्किन से स्रावित जो सॉल्यूशन होते हैं वो ब्लड और मनुष्य में अगर भेक की स्किन से स्रावित जो सॉल्यूशन है उसको इंजेक्शन के माध्यम से इंसेक्ट किया जाता है तो वो ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करता है। ये एक मेडिसिनल वैल्यू हो गया एम्फीबियस का, ठीक है।
ट्रेड आर्ट एंड रिक्रिएशन, ठीक है, ट्रेड आर्ट एंड रिक्रिएशन मतलब जो Amphibia है, एम्फीबियंस प्राणी है, उनका यूज बेसिकली व्यापार के लिए भी और आर्ट के लिए भी, कला दिखाने के लिए भी और रिक्रिएशन के लिए भी किया जाता है, इंटरटेनमेंट के लिए। क्योंकि अमेरिका में भी आज भी जो फ्रॉक्स हैं उनका एक प्रतियोगिता रखा जाता है जहां फ्रॉक्स उछलते उछलते आगे पार करते हैं, ठीक है, रेस लड़ाया जाता है फ्रॉक्स का। ये एक अच्छा उदाहरण है। दूसरा ट्रेड, आज भी जो फ्रॉक्स की स्किन है उसका यूज पर्स बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। Poisonous amphibia, F point, poisonous amphibia, amphibia poisonous chemicals produce करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल बिहोमेरिन्स एक प्रकार के मतलब स्त्राव करते हैं जो डॉग्स और कैट्स के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। रेफरेंस में आप लिखेंगे vertebrate zoology animal diversity second by Kotpal. Video पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you.